जी नमस्ते, मैं निर्मल आप सभी को स्वागत करते हैं। देख लीजिए, ये अपना सही मैं तालाब जो है वह खोद रहा हूँ। अब आप कहिएगा कि यहाँ पर जेसीबी नहीं है तो देखिए जेसीबी तो ज़रूर है, लेकिन जेसीबी वाले का फुर्सत भी नहीं है। दूसरा बात कि अगर मैं कहीं दूर से लाऊं तो इतना हमारा जो है वो बजट भी नहीं है। तो देखिए मैं अपना से ही लग गया हूँ। यह देख लीजिए फावड़ा रखा हुआ है ये सामने। तो देखिए अब यह देख लीजिए छोटा छोटा गड्ढा करके, और यह जो है आप बाँध देख रहे हैं छोटा छोटा जो मेर है जिसको हम बोलते हैं, तो वह जो है आपका ये बत्तख अपने आप तोड़ देता है, इसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है आपको। और हम कैसे बनाते हैं वह देख लीजिए, यह देख लीजिए, यह देख लीजिए, यहाँ से मिट्टी लेके और इस पर जो है वह मैंने ढेर किया हूँ, इस पर किया हूँ, यह देख लीजिए यह ढेर। और फिर यहाँ से उठा के जो है फिर आगे हम ये फावड़ा के पास जो है यहाँ पर हम दे देते हैं, शायद नज़र आता होगा आपको। यह देख लीजिए यहाँ पर अब हम दे देंगे। और ऐसे जो है यह बांध जो है वो धीरे धीरे जो है वो तैयार होते जा रहा है। और यह देख लीजिए, यह भी हमने अकेला ही किए हैं, यह देख लीजिए। और ये जो है ये बांध ऊपर देख रहे हैं, यह भी हमने अकेला ही बनाए हैं। बांध तो पूरा तरह से टूट चुका था तो हम खुद ही बनाए हैं। तो यह देख सकते हैं। देखिए अगर हौसला हो आपके अंदर तो कुछ भी जो है वह संभव है, ऐसा कुछ भी ऐसा मुश्किल नहीं है जो हो ना। और यह देख लीजिए कम से कम जो है मेरे अंदाज से जो है जहाँ तक है कि लेके चलिए कि 60 से लेके 80 फीट के आसपास जो है यह बांध होगा। लेकिन हम जो है वह खुद ही बनाने के लिए जो है वह तैयार हो गए हैं और बना भी रहे हैं। दो तीन दिन में यह बांध जो है वह तैयार हो जाएगा। बाकी आगे ये बांध जो आप देख रहे हैं वो भी हम जो है वह तैयार कर लेंगे। ज़्यादा ज़्यादा महीना भर लगेगा। और यह जो है चार कट्ठा ज़मीन जो है वो पूरा तरह से तालाब में जो है वो बदल जाएगा। इस बार देखिए जितना बरसात हुआ था उससे पानी तो बहुत आया था, उतना ही जल्दी जो है वो पानी सूख भी गया है। तो यह देख सकते हैं पूरा तरह से एकदम तालाब सूखा हुआ है।
यह देख लीजिए। तो इस तरीके से जो है पूरा सूख गया है और हम जो है वो खुद ही जो है वो फावड़ा लेके जो है वो इसको निकल पड़े हैं इसको तालाब को खोदने के लिए। तो देखिए आपके अंदर हौसला होना चाहिए। हौसला है तो सब कुछ जो है वह संभव है। अगर हौसला नहीं है तो कुछ भी संभव नहीं है। अगर आपके अंदर में हौसला नहीं है तो बिल्कुल समझ लीजिए कि आप जो है वो हार चुके हैं पहले ही। यह देख लीजिए, पूरे हम जो है वो तालाब खोद दिए हैं। तो आपके अंदर जो है वो हौसला होना चाहिए। हौसला नहीं है तो कुछ भी संभव जो है वो नहीं है। वैसे तो देखिए मैंने बत्तख फार्म का जो है वो सोच ही जो है वो मैंने बदल दिया हूँ, क्योंकि बत्तख फार्म जो है आज से पहले जो है जो रुपए वाले आदमी था बस वही जो है वह कर पाया है। अगर आप वह वीडियो नहीं देख पाए हैं तो वह देख लीजिए हमारा वीडियो जो है शुरू से। तो आप जो है हर गरीब से गरीब आदमी जो है वह बत्तख फार्म जो है आप स्टार्ट कर सकते हैं और जो है रोज़गार जो है वह पा सकते हैं। देख लीजिए, मैंने तो सोच ही बदल दिया हूँ बत्तख फार्म का। अब यह देख सकते हैं पूरे बत्तख को, पूरा एकदम सूखा हुआ है और इधर जो है हम गड्ढा कर रखे हैं। और यह बांध देख लीजिए, ये बांध कोई कम नहीं है, करीब करीब जो है वह चालीस फीट जो है इधर बांध दिए हैं। और लेके चलिए कि करीब जो है ये तीस फीट के आसपास जो है इधर बांध दिए हैं। तो हम जो है वो पूरा तरह से जो है बस ये लेके चलिए कि दस फीट के आसपास जो है वो अभी यहाँ पर बचा हुआ है, यह देख लीजिए। तो यह भी हम जो है वो पूरा कर लेंगे, ऐसी बात नहीं है, बहुत बड़ा मुश्किल नहीं है। बस एक बार जो है देखिए, अगर आप रास्ता चलिएगा तो मंजिल जो है वो ज़रूर मिलेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि मंजिल आपको मिले नहीं। और अगर बैठे रहिएगा तो मंजिल आपको नहीं मिलने वाला है। फिर तो बस वही है कि जैसे आम आदमी कह रहा है किसी न्यूज़ चैनल पर कि हम बेरोज़गार हैं, बेरोज़गार हैं, बस यही करते रहिएगा पूरे जीवन भर। और अगर खुद ही निकल पड़िएगा अगर रोज़गार करने के लिए तो आप जो है रोज़गार करने वाला व्यक्ति जो है वो बन जाइएगा आप। विशेष करके मैं वो नौजवान से मैं कहना चाहता हूँ जो ज़िंदगी से हार मान के जो है वो कुछ से कुछ उल्टा सीधा जो है वो कर बैठता है। देखिए, ज़िंदगी जो है बहुत मुश्किल से मिला है, इसको खुल के ज़िंदा रहिए। ये जो है दुनिया में सिर्फ संघर्ष करने के लिए आए हैं। हर एक जीव संघर्ष करता है, ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ आप कर रहे हैं, सभी जीव जो है वह संघर्ष करता है। तो आप भी संघर्ष कीजिए और एक खुशहाल ज़िंदगी जो है वो इस धरती पर जो है वो जीवित रहिए आप। बाकी आप लोगों को वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। ईश्वर करे आपको खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।